प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम अंक जगत कक्षा चार की कार्यपुस्तिका के दिन सत्रह के अभ्यास प्रश्नों को हल करेंगे। सबसे पहला हमारा प्रश्न है, नीचे दिए गए प्रश्नों को हल कीजिए। इसमें पहला प्रश्न है, क पाँच बॉक्स में समान रूप से पंद्रह लड्डू डालें। तो आपको करना क्या है, प्रत्येक डिब्बे में कितने लड्डू आएंगे। अगर आप मान लीजिए यहाँ पर दे रखा है पंद्रह लड्डू हैं और पाँच बॉक्स में डालने हैं, तो पाँच तिया पंद्रह, तो पंद्रह आएगा, शेष कितना बचेगा, जीरो। तो यानी कि प्रत्येक बॉक्स में तीन लड्डू आएंगे, प्रत्येक बॉक्स में तीन लड्डू आएंगे। पाँच से पंद्रह को भाग करेंगे तो तीन आएगा। अब देखिए, यदि वह तीन बॉक्स का उपयोग करता तो प्रत्येक बॉक्स में फिर कितने लड्डू आते। अगर मान लीजिए पंद्रह लड्डू हैं और बॉक्स इस बार होते तीन, तो तीन पंजे पंद्रह, तो फिर प्रत्येक बॉक्स में कितने लड्डू आते, पाँच। तो आप भरेंगे इसमें पाँच, यानी कि आप यहाँ खाली जगह में पंद्रह लिखिए, तीन से भाग करेंगे तो पाँच आएगा। अब देखते हैं हम अपने सेकंड क्वेश्चन को। इसमें हमें क्या करना है, नीचे दिए तस्वीर को देखकर जवाब दीजिए। अब इस तस्वीर को देखकर आपको जवाब देना है। अब यहाँ पर देखिए, ये कुछ पेंसिल यहाँ पर दी गई हैं, आप इन पेंसिल को गिन लीजिए। गिनने के बाद ये सोलह पेंसिलें होती हैं, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह, ये सोलह पेंसिलें हैं। अब यदि एक बॉक्स में छः पेंसिलें रखी जाती हैं तो कितने बॉक्स बनेंगे? तो आपको पता है सोलह को आप छः के छः से भाग कर दीजिए, पहले छः दूनी आएंगे बारह, शेष कितना बचेगा चार, यानी कि छः छः के दो तो बॉक्स बन जाएंगे, छः और छः बारह, दो बॉक्स बन गए, और शेष कितने बच गए हैं, चार शेष बच गए हैं। ठीक है, तो दो तो बॉक्स बनेंगे और बची हुई पेंसिलें कितनी हैं, चार हैं। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, ऊपर किए गए हल के अनुसार निम्न दो प्रश्नों के जवाब लिखें। आप इन पेंसिलों को कितने बॉक्स में भर पाए? ये पेंसिलें हम दो बॉक्स में भर पाए हैं, अभी दो पेंसिलों की कमी है, नहीं तो तीसरा बॉक्स भी भर जाता। पूरी तरह से इन सभी पेंसिलों को रखने के लिए आपको कितने और बॉक्स की ज़रूरत होगी? पूरी तरह से अगर हम इन पेंसिलों को रखते हैं तो हमारे पास चार पेंसिलें बची हैं, तो एक बॉक्स और चाहिए हमें ताकि हम ये चारों पेंसिलें उस बॉक्स में रख दें। ठीक है, और अगर मान लीजिए इन सोलह पेंसिलों को हमें चार चार का एक बॉक्स बनाना हो, तब तो चार चौक कितने हो जाएंगे, सोलह। अगर चार चार का बनाना हो तब फिर हम जो है चार बॉक्स बना पाएंगे चार चार पेंसिलों के। अब देखते हैं क्या एक और दो के उत्तर समान हैं? इससे पहले वाले प्रश्न में एक का मतलब ये पहला जो प्रश्न है, इस प्रश्न में जो उत्तर आए हैं और जो ये पेंसिलों वाला सवाल है, इसमें जो उत्तर आए हैं वो बिल्कुल अलग-अलग हैं। आगे कहता है यदि शेष न होता तो उत्तर समान होते, तब भी समान नहीं होते। अब आप एक चीज़ देख लीजिए, यहाँ पर पंद्रह लड्डू की बात की गई है, यहाँ पर सोलह पेंसिलों की बात की गई है। शेष तो आएगा ही, और अगर शेष नहीं भी आता, मान लीजिए ये सोलह की जगह है अट्ठारह होते, अगर अट्ठारह भी देता या बारह भी देता, ठीक है, शेष इनमें फिर ना आता, क्योंकि हमें छः छः पेंसिलों के बॉक्स बनाने हैं, तो तब भी ये जो है पहले प्रश्न का उत्तर और दूसरे प्रश्न के उत्तर अलग-अलग ही रहते, ठीक है। तो शेष ना होता तो उत्तर समान होते, तब भी नहीं होते, तो इसमें नहीं आएगा। अब देखते हैं हम प्यारे बच्चों अपने तीसरे सवाल को। यहाँ पर आपको भाग करनी है। अब इसमें जैसे 360 से हम भाग करेंगे, 360 को भाग करनी है 3 से, तो 3 से भाग करनी है तो आप 3 से भाग कीजिए 360 को, 3 का पहाड़ा चलाइए, 3 का पहाड़ा 3 में चलेगा, 3 एकम 3, एक बार चलेगा, ऊपर से इस 6 को उतारिए, 6 में 3 का पहाड़ा कितनी बार चलेगा, दो बार, 3 दूनी 6। अब ऊपर से ये तो पूरा कट गया, घटाएंगे तो 0 बचेगा, ऊपर से ये 0 नीचे उतार लेंगे। अब 0 में 3 का पहाड़ा नहीं चलेगा तो यहाँ पर भी 0 लगा लीजिए, तो यहाँ पर कितना बन जाएगा 120, तो यानी कि हमारा उत्तर आ जाएगा 120। ऐसे ही 4 से इसको भाग कर दीजिए, ठीक है, 4 से भाग करेंगे तो 4 का पहाड़ा इस 4 में एक बार चलेगा, ऊपर से हमने 3 को उतार लिया, 3 में पहाड़ा नहीं चल रहा है तो एक जीरो लगा करके 6 को भी उतार लीजिए और 4 नम 36 आ जाएगा, तो 36 कट गया पूरा, तो 109 हमारा उत्तर है। ऐसे ही 2 से काटिए 268 आएगा हमारा उत्तर। अब देखिए 2 से 5 में दो बार चलेगा, 2 दूनी 4, 4 लिख दिया, 5 में से 4 घटाया 1, 3 ऊपर से उतार लिया तो 13 हो गया, दो छिंग बारह, 13 में से 12 घटाएंगे तो 1 आएगा, ऊपर से उतार लीजिए इस 6 को, तो 16 में कितनी बार पहाड़ा चलेगा 2 का, दो अट्ठे सोलह, तो ये हमारा बचा 0, यानी कि हमारा भाग करके आ गया है 268। तो इस तरह से प्यारे बच्चों इस वीडियो में हमने अंक जगत कक्षा 4 की कार्यपुस्तिका के दिवस 17 के अभ्यास प्रश्नों को हल किया है। आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए, इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद प्यारे बच्चों।